बिहार में दसकों से लंबितम महत्पूर्ण कारे में लगाये गये कर्मी प्रसासनी कुपेक्षा के सिकार दिखाई पर रहे हैं। कि उन्हें जमीन के सर्वे जैसे महत्पूर्ण काम में लगाया गया है। लगबक 60 साल के बाद यहां सर्वे का काम सुरू हुआ है। न्याले में 90% केस जमीनी विवाद के कारण ही दर्ज है। अगर ठीक से सर्वे हो जाये तो सायद 90% केस ऐसे ही खत्म हो जाएगा। मौके पर मौजूद विशेस सर्वेच्छन संबीदा कर्मी संद के मीडिया परभारी मुहमद सफी अहमद ने बताया कि हम लोग बीते 13 जनवरी से ही अपनी 11 सुत्री मांगो के समर्थन में धर्ना परदर्शन कर रहे हैं। लेकिन कोई भी पदधिकारी मिलने नहीं आये हैं। जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होगी तब तक धर्ना चालू रहेगा। जब तक हमें तक हमें पूरी नहीं होगी तक हमें। मेरा नाम मुहमद शाफी आमादुआ और हम यहां के परभाड़ी हुगा है चीता मरीद संकेर और हम लोग के जो 11 सुत्री मांगे हुई जिसमें पहला यह है कि हम लोग यहां पे जॉब कर रहे हैं कॉंट्रैक्ट बेसिस पे इसमें पाच पॉइंट जो मिलने का प्रभधान ह जिसके लिए हम लोग मांगने हैं दूसरा एक हम लोग ए खेत rapport करते हैं हम लोग का मोझा आलग अलग block में रहता है उसमें आने जाने के लिए ती लैंशित काड़ी तो अभी आय नहीं है लेकिन वह अम लोग पर्यास कर इसे पहले भी धर्ना दे चुके थे आपको 6 मेना पहले तो उसमें है हम लोग का बारतलाब हुआ कि हम आपका जो भी रिक्वार्मेंट है जो भी मांगे उस तो पूरा कर देंगे लेकिन अभी तक पूरा नहीं हुआ इसलिए हम लोग पुना धर्ना पर बैठ नहीं है अभी तक आप लोगोंने की तने लुख में कम कि हे थी वर्शा ओ लुग में जो है च्वार्मेंट कर आपको फंबर्सा गया नहीं हो लिरीगा पत्ना यह और बाजपटी में, यहां पे अभी कारी रहा थे हम लोग, मतलब काम चल दा भी रर्निंग में है, और सेगेंड फेज में जो है, अधर ब्लॉग में चलेगा, जो कि अभी आदेश में आया है, जे.